Hello students, myself Rajendra Verma, team chemistry. कैसे हैं बेटा आप लोग? बहुत अच्छे से, मजे से हैं। जिसका आपको इंतजार था वो 17 जुलाई नजदीक आ रही है, इम्तिहान की घड़ी नजदीक आ रही है बेटा। एग्जाम हमारी संपूर्ण जिंदगी का एक हिस्सा है। अलग-अलग समय पर हमें अलग-अलग तरह के एग्जाम फाइट करने होते हैं, इसलिए ये एग्जाम हम तभी फाइट कर पाते हैं जब आप स्ट्रेस फ्री रहते हैं, आपको मेंटली और फिजिकली किसी तरह का कोई स्ट्रेस नहीं है, तो आप एग्जाम बहुत अच्छे से फाइट कर जाते हैं बेटा। एग्जाम सिर्फ अपने आप को जांचने का, अपने आप को परखने का, अपने आप को इवेल्युएट करने का एक जरिया मात्र है, एक माध्यम है, इससे ज्यादा कुछ नहीं। इसलिए आपको बेटा एग्जाम को एंजॉय करना है, एग्जाम का स्ट्रेस नहीं लेना है, तभी आप एग्जाम में अपना 100% दे पाएंगे। आप अपना Best देंगे तो रिजल्ट ऑटोमेटिक Best होगा बेटा। हमारे जिंदगी में एग्जाम एक छोटा सा हिस्सा है, तो फिर इसकी स्ट्रेस क्यों लेनी बेटा, इसकी स्ट्रेस क्यों लेनी? स्ट्रेस नहीं लेंगे आप, एंजॉय करेंगे, बड़े आराम से आप एग्जाम देने जाएंगे, तब आप बहुत अच्छा रिजल्ट हासिल कर पाएंगे बेटा। ठीक है, तो आज मैं आपके साथ आपके दंगल टेस्ट सीरीज का लास्ट दंगल टेस्ट टेंथ जो है उसमें ऑर्गेनिक CHEMISTRY का पोर्शन डिस्कस करने जा रहा हूं। शुरू करें। इसमें आपके पास क्वेश्चन नंबर 74 है। Which of the following is a polyester? निम्न में से कौन सा पॉलिस्टर है? पॉलिस्टर कौन से पॉलीमर हैं? जिनमें ईस्टर लिंकेज प्रेजेंट हो। क्या हो बेटा? ईस्टर लिंकेज प्रेजेंट हो, उसे हम पॉलिस्टर कहते हैं। तो चार ऑप्शन आपके पास हैं, आप इनको ध्यान से देखेंगे तो आपको पॉलिस्टर लिंकेज दिखाई दे जाएगा। आप देखें यहां पर एक आपके पास पॉलिस्टर लिंकेज है, तो आपके पास आंसर क्या रहा बेटा? थर्ड। ग्लिप्टल है। ये कौन सा पॉलीमर है बेटा आपके पास? ग्लिप्टल पॉलीमर है। ठीक है, 75। निम्नलिखित में से कौन सा इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया के प्रति सर्वाधिक क्रियाशील है? Most reactive towards electrophilic substitution reaction. Electrophilic substitution reaction में हमें यह चेक करना है बेंजीन रिंग पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी हाई है या लो है। इलेक्ट्रॉन डेंसिटी हाई है मोस्ट रिएक्टिव, लो है less reactive. Electron density high करने में यूज होता है इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप और इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को डिक्रीज करने में यूज होता है इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप। अब चेक करते हैं यहां पर हम, इसमें यहां पर OH ग्रुप अटैच है और इस OH ग्रुप का प्लस एम इफेक्ट यूज होता है, तो ये इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप है। COOH माइनस एम या कहें minus R electron withdrawing group है। CS3 hyperconjugation electron donor group है। यहां पर C aldehyde group minus M electron withdrawing group है। तो अगर हमें ESR electrophilic substitution reaction की रिएक्टिविटी का ऑर्डर चेक करना है तो हमें सबसे पहले किसे चेक करना चाहिए? प्लस एम इफेक्ट को चेक करना चाहिए। उसके बाद हमें हाइपर कॉन्जुगेशन को चेक करना चाहिए। उसके बाद हमें चेक करना चाहिए प्लस आई इफेक्ट को। फिर आपके पास यहां पर बेंजीन आ जाएगा। उसके बाद हमें चेक करना चाहिए माइनस आई इफेक्ट को, और सबसे लास्ट में क्या रहेगा आपके पास? माइनस एम इफेक्ट रहेगा। तो जो प्लस एम इफेक्ट है वो ESR की रिएक्टिविटी को इंक्रीज करने वाला है। तो यहां पर भी इंक्रीज हो रहा है, यहां प्लस एम है और कहीं पर भी प्लस एम नहीं है, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा बेटा? फर्स्ट आंसर आ जाएगा। आंसर क्या रहेगा बेटा? फर्स्ट। बात समझ में आ रही है? बेंजीन रिंग पर आपको ये चेक करना है इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप है या इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप है। डोनर ग्रुप रिएक्टिविटी को इंक्रीज करने वाले हैं। डोनर ग्रुप में आपके पास ये तीनों ग्रुप होते हैं। तो प्लस एम इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को बेंजीन रिंग पर बहुत ज्यादा इंक्रीज कर देता है, तो वो हाईली रिएक्टिव हो जाएगा। तो आपके पास आंसर क्या आ गया बेटा? First answer आ गया। क्वेश्चन पेपर जब आप 17 जुलाई को, जब आप 17 जुलाई को एग्जाम देने जा रहे हैं, उस दिन एग्जाम सेंटर में आपको क्वेश्चन को पढ़ते टाइम जो पॉइंट्स हैं उन्हें अच्छे से अंडरलाइन कर लेना है बेटा।
ताकि आपके माइंड में सेटअप हो जाए कि आपको क्वेश्चन किस फॉर्म में सॉल्व करना है, कौन सा मैकेनिज्म यूज करना है, डिक्रीजिंग ऑर्डर क्या है, इंक्रीजिंग ऑर्डर क्या है, लेस रिएक्टिव कौन सा है, मोस्ट रिएक्टिव कौन सा है, ट्रू पूछा है, फॉल्स पूछा है, क्या क्वेश्चन में क्या मेन पॉइंट क्या है, उस मेन पॉइंट को अंडरलाइन कर लो, आपका क्वेश्चन गलत नहीं होगा। नेक्स्ट देखें, most suitable reagent for the following conversion. आप कन्वर्जन को ध्यान से देखेंगे तो सी डबल बॉन्ड सी में किसी तरह से कुछ भी चेंज नहीं है। यहां पर जो आपके पास टू डिग्री अल्कोहल है, ये टू डिग्री अल्कोहल किसमें कन्वर्ट हो रहा है, आप जरा ध्यान से देखेंगे, सी डबल ओ नेगेटिव में। तो सुटेबल रिएजेंट हम चेक करेंगे। अगर मैंने इसमें KMnO4 in alkaline media use किया तो ये क्या करेगा, सी डबल बॉन्ड सी को ऑक्सीडाइज कर देगा, सी डबल बॉन्ड सी को। और हम देख पा रहे हैं C double bond C reaction में पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है, तो ये नहीं ले सकते हम। पीसीसी, पीसीसी एक माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है जो डबल बॉन्ड पर किसी तरह का कोई ऑक्सीडेशन इफेक्ट शो नहीं करता, ये तो सही है यहां पर। लेकिन पीसीसी इस टू डिग्री अल्कोहल को, टू डिग्री अल्कोहल को किसमें ऑक्सीडाइज करेगा, कीटोन में ऑक्सीडाइज करेगा, जबकि यहां पर ऐसा नहीं है, तो ये भी आंसर नहीं होगा बेटा। NaOH plus I to, ये आपके पास आयोडोफॉर्म टेस्ट है। कौन सा टेस्ट है ये? आयोडोफॉर्म। हम, हम यहां पर देख रहे हैं कि ये कंपाउंड आयोडोफॉर्म टेस्ट शो करेगा, और जब ये कंपाउंड आयोडोफॉर्म टेस्ट शो करेगा तो प्रोडक्ट क्या होगा वो देख लेते हैं हम। इसको मैं ऐसे लिख लेता हूं बेटा, NaOH plus I to, ये जो ग्रुप है ये आयोडोफॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा, प्लस जो रिमेनिंग पार्ट है वो सॉल्ट में कन्वर्ट होगा। ये देखो, तो इसका मतलब इस 76 क्वेश्चन में आपके पास सूटेबल रिएजेंट क्या होगा, NaOH plus I to. तो आंसर आपके पास क्या आ गया बेटा, थर्ड आंसर आ गया। फोर्थ में टॉलन रिएजेंट है, और टॉलन रिएजेंट यहां पर इसके साथ किसी तरह से कोई रिएक्शन शो नहीं करने वाला है। बात समझ में आ गई? एग्जाम में आपको इसी तरह से आराम से क्वेश्चन को हैंडल करना है बेटा। एक रिएक्शन आपके पास है, आप देखें यहां पर एक टू डिग्री हैलोजन डेरिवेटिव है, लेकिन इसके पास आपके पास यहां देखें एक फोर डिग्री कार्बन अटैच है। मैं इसको यहां लिख लेता हूं, थोड़ा सा बड़ा बना लेता हूं इसको। ये टू डिग्री, यहां पर ये फोर डिग्री कार्बन है और यहां पर ये टू डिग्री कार्बन है। और जब आप इसको C two H five O N A के साथ हीट कर रहे हैं तो C two H five O negative जो है, ethoxide ion, ethoxide ion strong nucleophile भी है, बेस भी है, तो यहां पर हमें चेक करना है रिएक्शन एस एन टू होने वाला है या ई टू होने वाला है, इसको चेक करना है। एस एन टू के लिए क्राउड मिनिमम होना चाहिए जो यहां नहीं है, हाईली क्राउडेड और इसके जस्ट पास में फोर डिग्री कार्बन है। फोर डिग्री कार्बन बहुत ज्यादा क्राउड इंक्रीज करने वाला है, त्रिविम बाधा बढ़ाने वाला है, तो इसमें एस एन टू रिएक्शन की बात नहीं होगी, ई टू रिएक्शन की बात होगी। ई टू रिएक्शन में आपको क्या करना है, अल्फा कार्बन से हैलोजन एलिमिनेट करना है, बीटा कार्बन से हाइड्रोजन एलिमिनेट करना है। तो ये अल्फा है और ये बीटा है, तो आपके पास ये प्रोडक्ट बनेगा। डी हाइड्रोहेलोजिनेशन प्रोसेस है जिसको हम बीटा एलिमिनेशन भी कहते हैं। बात समझ में आ रही है? इसका मैकेनिज्म कौन से टाइप का है बेटा इस रिएक्शन का? ई टू, बाईमोलिक्यूलर एलिमिनेशन हो गया। कंपटीशन ई टू और एस एन टू में चल रही है, एस एन टू फेल हो गया यहां पर, हाईली क्राउडेड पार्ट है, तो हम ई टू से प्रोडक्ट बना रहे हैं। ये आपके पास मेजर ए प्रोडक्ट बन गया बेटा, ठीक है। अब आपको देखना है इसका ओजोनोलाइसिस। ओजोनोलाइसिस भी कौन सा है बेटा? Reductive ozonolysis. तो आपको जस्ट यहां से इसको ब्रेक कर दो और दोनों साइड में किसको कनेक्ट कर दो, ऑक्सीजन को कनेक्ट कर दो। ये आ जाएगा आपके पास कंपाउंड बी। बात समझ में आ रही है बेटा? अब चेक करेंगे, सही विकल्प का चयन करो, आइडेंटिफाई करेक्ट ऑप्शन। अब देखो, क्या ए ऐसा है? नहीं है। क्या ए ऐसा है? देखो ध्यान से, ये भी नहीं है। बी को चेक करो, इन दोनों में से बी की स्ट्रक्चर किससे मैच कर रही है, ध्यान से देखो, सेकंड से। किससे मैच कर रही है? सेकंड से। तो बेटा आपके पास इस क्वेश्चन में आंसर क्या रहा? सेकंड। बात समझ में आ रही है? S N two E two, इनमें कंपटीशन है, अच्छे से चेक कर लें। E one S N one में एक कंपटीशन है, उसमें आप अच्छे से चेक कर लें, उसके बाद क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है।
78 आप देखें आपके पास एक्स क्या रहेगा, प्योर एनसीईआरटी की रिएक्शन है बेटा, ये ईथर चैप्टर में है। 443 केल्विन है, 443 केल्विन है, तो आपको यहां पर क्या मिलेगा? एल्कीन। क्या मिलेगा बेटा आपको यहां पर? एल्कीन मिलेगा। एक्स एल्कीन है। एक्स में आप क्या कर रहे हैं? ओजोनोलाइसिस। तो जब आप इसका ओजोनोलाइसिस करेंगे तो आपके पास वाई क्या होगा बेटा? वाई होगा फॉर्मेल्डिहाइड। रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस करवा रहे हो। अब आप देखें यहां पर चेक करें, वाई में आप क्या ऐड कर रहे हैं? कॉन्सेंट्रेटेड KOH। तो वाई आपके पास है फॉर्मेल्डिहाइड, इसमें अल्फा हाइड्रोजन जीरो है और आपने इसमें कॉन्सेंट्रेटेड KOH add किया है, तो कौन सी रिएक्शन हो गई? कौन सी रिएक्शन हो गई? कैनिजारो। ठीक है, और कैनिजारो रिएक्शन में इसके टू मोल्स होते हैं, वन मोल रिड्यूस हो जाएगा और इसका सेकंड मोल ऑक्सीडाइज होकर के सॉल्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? डिस्प्रपोर्शनेशन कैनिजारो रिएक्शन है। अंतिम उत्पाद की पहचान करो, आइडेंटिफाई फाइनल प्रोडक्ट। ये है आपके पास फाइनल प्रोडक्ट बेटा, ये देखो ये कौन से ऑप्शन में आपको दिखाई दे रहे हैं? थर्ड ऑप्शन में दिखाई दे रहे हैं, तो आपका आंसर क्या आ गया बेटा? थर्ड। आंसर क्या रहा? थर्ड। बात समझ में आ गई? प्योर एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है। इसी तरह के NEET एग्जाम में अच्छे अच्छे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। आप, मुझे उम्मीद है क्वेश्चन को बड़े आराम से देखेंगे, बिल्कुल शांत होकर के, तो आप बड़े अच्छे से क्वेश्चन को सही सॉल्व कर पाएंगे। किसी तरह की कोई स्ट्रेस लेकर के एग्जाम नहीं देना बेटा, ठीक है। आराम से क्वेश्चन को पढ़ेंगे, जल्दबाजी में लैंग्वेज गलत पढ़ ली जाती है तो प्रॉब्लम हो जाती है बेटा, ठीक है। नेक्स्ट, अब देखो यहां क्या लिखा है, गलत अभिक्रिया उत्पाद। आपको गलत अभिक्रिया उत्पाद पहचानना है, इनकरेक्ट रिएक्शन प्रोडक्ट। तो इस तरह से अंडरलाइन करें आप अपने क्वेश्चन पेपर में, उसके अकॉर्डिंग क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। फर्स्ट पार्ट देखें, sodium tertiary butoxide halogen derivative. तो फर्स्ट पार्ट में आपके पास SN2 reaction product आना चाहिए था। क्या आना चाहिए था? SN2 reaction product आना चाहिए था। ये प्रोडक्ट आएगा बाई SN2।
ये न्यूक्लियोफाइल इस पर अटैक करेगा और इसको यहां से हटा देगा। तो क्या आपको लगता है ये प्रोडक्ट सही है? गलत है? गलत अभिक्रिया उत्पाद पहचानना था, इनकरेक्ट रिएक्शन प्रोडक्ट पहचाना था। आंसर आपके पास आ गया फर्स्ट। आंसर आपके पास क्या आ गया? फर्स्ट। आपका क्वेश्चन हो गया। मैं इसके बाकी सारे पार्ट भी आपको बता देता हूं। Second option, ether concentrated HI के साथ जब हीट करते हैं तो यहां पर देखें कौन सा मैकेनिज्म होगा, SN2। SN2 mechanism जब आप करेंगे तो आपके पास यही दोनों प्रोडक्ट आने वाले हैं। तो ये तो आपका प्रोडक्ट सही है और आपको पता लगाना था इनकरेक्ट, आंसर फर्स्ट आ गया आपके पास। थर्ड की बात करें, थर्ड आपके पास क्या है, यहां पर ध्यान से देखो कौन सी रिएक्शन है, ईस्ट्रीफिकेशन। कौन सी रिएक्शन है? ईस्ट्रीफिकेशन है। ईस्ट्रीफिकेशन में हम यहां से इसको जब रिमूव करते हैं तो यही आंसर आता है, बिल्कुल सही है, इसमें तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। यहां पर आप देख पा रहे हैं तो वाटर मॉलिक्यूल बाहर चला जाएगा, ये भी एक न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन है, और जब यहां पर ये न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है तो ये प्रोडक्ट आपको यहां पर मिल रहा है, बिल्कुल सही है। ठीक है, तो आंसर क्या है आपके पास? फर्स्ट। प्योर एनसीईआरटी बेस्ड है। एल्डोल संघनन किसके द्वारा नहीं दी जाती है? Aldol condensation is not given by, ये देखो इस तरह से आपको अंडरलाइन करना है, आपको जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है उन्हें अंडरलाइन करके क्वेश्चन सॉल्व करें। एल्डोल कंडेंसेशन के लिए क्या कंपलसरी रहता है बेटा आपके पास? Alpha hydrogen must be present in aldehyde और कीटोन। तो यहां पर अल्फा हाइड्रोजन टू प्रेजेंट है, यहां पर अल्फा हाइड्रोजन सिक्स प्रेजेंट है, यहां पर अल्फा हाइड्रोजन थ्री प्रेजेंट है, और इसमें अल्फा हाइड्रोजन आपके पास क्या है? जीरो है। तो aldol condensation is not given by, अगर एल्डिहाइड कीटोन में अल्फा हाइड्रोजन नहीं है तो वहां पर एल्डोल कंडेंसेशन पॉसिबल नहीं होगा। तो आंसर आ गया आपके पास सेकंड। आंसर क्या है बेटा? सेकंड आंसर आ गया। अनावश्यक एमिनो अम्ल, नॉन एसेंशियल अमीनो एसिड आपसे पूछा है, नॉन एसेंशियल पूछा है।
आपके पास एनसीईआरटी में 20 अमीनो अम्ल एसिड्स हैं, अमीनो अम्ल हैं, इनमें से 10 एसेंशियल है, 10 नॉन एसेंशियल है। मुझे उम्मीद है कि इस समय आपको वो सारे अमीनो एसिड्स याद होंगे। ठीक है, तो आप देखें इसमें हिस्टिडिन, वैलीन और लाइसिन, ये तीनों कैसे हैं? एसेंशियल अमीनो एसिड हैं, एसेंशियल अमीनो एसिड है। ठीक है, और ग्लाइसिन आपके पास नॉन एसेंशियल अमीनो एसिड है। नॉन एसेंशियल मतलब ये हमारी बॉडी में बन जाते हैं, इसलिए हमें एक्स्ट्रा बाहर से इन्हें गेन करने की जरूरत नहीं होती है। एसेंशियल को हमारी डाइट में प्रेजेंट होना कंपलसरी होता है। कौन सा प्रतिजैविक है? एंटीबायोटिक। एंटीबायोटिक कौन सा है यह पूछा है। ये देखो, ऑफ्लॉक्सासिन एंटीबायोटिक है। एस्पायरिन क्या है? एनाल्जेसिक है, एंटीपायरेटिक है। इक्वेनिल एक ट्रांक्विलाइजर है। सेकेरिन आर्टिफिशियल स्वीटनिंग एजेंट है। तो आपसे पूछा था एंटीबायोटिक, आंसर क्या आ गया आपके पास? First answer. असत्य कथन, in identify incorrect statement, incorrect देखना है बेटा आपको। देखें, प्रोटीन की हेलिकल संरचना हाइड्रोजन बंधों द्वारा स्थायित्व प्राप्त करती है। Helical structure of protein is stabilised by hydrogen bond. ये तो करेक्ट स्टेटमेंट है, ये तो सही कथन है बेटा, करेक्ट स्टेटमेंट है। आपको पता लगाना है इनकरेक्ट, तो ये आपका आंसर नहीं हो सकता, ये आपका आंसर नहीं हो सकता। Fructose exist in two alpha and beta anomeric forms. Fructose alpha beta दो एनोमर रूप में उपस्थित होता है, बिल्कुल ठीक है। Alpha D fructose and beta D fructose दोनों एनोमर्स होते हैं। ये तो करेक्ट स्टेटमेंट है, आपको इनकरेक्ट आइडेंटिफाई करना है। Sucrose is an artificial sweetener. Sucrose एक कृत्रिम मधुरक है, ये गलत है। सुक्रोज नेचुरल स्वीटनर है, प्राकृतिक मधुरक है बेटा। सुक्रोज में एक ट्राइक्लोरो डेरिवेटिव बनता है जिसको हम कहते हैं सुक्रालोज, उसको क्या बोला जाता है? आर्टिफिशियल स्वीटनिंग एजेंट बोला जाता है। सुक्रालोज, not sucrose. तो यहां सुक्रोज दिया है मैंने, तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग है, रॉन्ग चेक करना था। आपका आंसर क्या हो गया बेटा इसमें? थर्ड हो गया।
फोर्थ देख लें, hydrolysis of sucrose gives invert sugar. Sucrose के जल अपघटन से अपवर्त शर्करा बनती है, ये बिल्कुल सही है। जब आप सुक्रोज का हाइड्रोलाइसिस करते हैं तो आपको alpha D glucose beta D fructose का इक्विमोलर मिक्सचर मिलता है, उसी इक्विमोलर मिक्सचर को इन्वर्ट शुगर बोला जाता है। तो ये स्टेटमेंट करेक्ट है, इसलिए आपका आंसर नहीं हो सकता। तो आंसर कौन सा आ गया बेटा? थर्ड आंसर है। 84, आपको करेक्ट ऑर्डर चेक करना है। क्या करना है? करेक्ट ऑर्डर चेक करना है। पहला आपको स्टेबिलिटी चेक करनी है। मैंने आपको यहां पर कार्ब एनायन प्रोवाइड करवाए हैं। फर्स्ट में जो कार्ब एनायन है वो ये रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड है, इसमें कोई रेजोनेंस नहीं है, इसका प्लस आई इफेक्ट है जो इसको डिस्टेबलाइज करेगा। तो करेक्ट ऑर्डर यही है। इसमें आपको एसिडिक स्ट्रेंथ कंपेयर करना है। ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल, पैरानाइट्रोफिनॉल, इन दोनों में से स्ट्रॉन्ग एसिडिक कौन सा होता है? पैरानाइट्रोफिनॉल स्ट्रॉन्ग एसिडिक होता है। तो ये आपके पास इनकरेक्ट ऑर्डर है। बेसिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर चेक करना है। यहां पर लोन पेयर क्या है? डिलोकलाइज्ड है, और लोन पेयर डिलोकलाइज्ड होगा तो नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी डिक्रीज हो जाएगी, प्रोटोनेशन डिफिकल्ट होगा, तो लेस बेसिक हो जाएगा। ये वीक बेस है, ये स्ट्रॉन्ग बेस है, ये गलत हो गया। ये फ्री रेडिकल है, स्टेबिलिटी चेक करनी है। यहां रेजोनेंस, रेजोनेंस है और अल्फा हाइड्रोजन आपके पास है 2, इसमें रेजोनेंस है और अल्फा हाइड्रोजन आपके पास है इसमें 3 plus two five plus resonance plus resonance, resonance दोनों में कॉमन है, तो ये ऑर्डर भी आपके पास कैसा है? रॉन्ग है। करेक्ट ऑर्डर था। आंसर क्या आ गया बेटा आपके पास? फर्स्ट आंसर। ठीक है। कौन सी अभिक्रिया का उपयोग एल्केन बनाने में होता है? Which of the following reaction is used to prepare alkane? Important word को अंडरलाइन करो बेटा, एग्जाम में क्वेश्चन गलत नहीं होगा। तो ये चार आपके पास नेम रिएक्शन है, कौन सा एल्केन बनाने में यूज होता है? आप देखें स्टीफन रिडक्शन से आप क्या बनाते हैं? एल्डिहाइड। वुर्ट्ज रिएक्शन से एल्केन बनाया जा सकता है। डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल कौन सा प्रोडक्ट बनाएगा? एल्कीन प्रोडक्ट बनाएगा। एचवीजेड रिएक्शन से भी आप एल्केन नहीं बनाते हैं, कार्बोक्सिलिक एसिड जो आपको दिया जाता है उसमें अल्फा हेलो डेरिवेटिव बनाए जाते हैं। तो इसमें आंसर क्या रहा बेटा आपके पास? सेकंड, वुर्ट्ज रिएक्शन से हम एल्केन बना सकते हैं।
सेक्शन बी में देखें, एक रिएक्शन है, if above reaction is Swarts reaction, अगर मैं इस रिएक्शन को कहता हूं कि ये स्वार्ट्स रिएक्शन है तो ए क्या होगा ये आपको बताना है। Then A will be, तो स्वार्ट्स रिएक्शन के लिए हेलोजन डेरिवेटिव में कौन सा रिएजेंट ऐड किया जाता है? Metal fluoride, heavy metal fluoride को आप यूज करते हैं। सिल्वर फ्लोराइड हो सकता है, मरकरी का फ्लोराइड हो सकता है, एंटीमनी का फ्लोराइड हो सकता है, कोबाल्ट का फ्लोराइड हो सकता है, इस तरह के आप रिएजेंट यूज करते हैं। तो फ्लोराइड है सिल्वर का, तो बेटा इसके अंदर आंसर क्या आ गया आपके पास? फर्स्ट एजीएफ। अगर आप ए यहां यूज करेंगे तो ये रिएक्शन कौन सी बन जाएगी? स्वार्ट्स रिएक्शन बन जाएगी। The statement that is not true, जो कथन सत्य नहीं है, that is not true, ये ध्यान रखना है आपको। वायुमंडल में CO2 की अधिकता ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी है। Excess of CO2 into the atmosphere is responsible for global warming, correct statement है। आपको क्या चेक करना था? Not true पूछा है, not true पूछा है, ये तो स्टेटमेंट करेक्ट है, तो आपका आंसर नहीं हो सकता ये। प्रकाश रासायनिक स्मॉग अनपचायक स्मॉग है, photochemical smog is reducing smog, ये गलत हो गया बेटा। फोटोकेमिकल स्मॉग ऑक्सीडाइजिंग नेचर का होता है, क्योंकि फोटोकेमिकल स्मॉग के जो कंपोनेंट्स हैं उसमें से कुछ कंपोनेंट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होते हैं, ठीक है, जैसे पेरोक्सी एसिटाइल नाइट्रेट, उसमें ओजोन भी एक कंपोनेंट है, नाइट्रिक ऑक्साइड भी एक कंपोनेंट है, उसका एक कंपोनेंट फॉर्मेल्डिहाइड भी है फोटोकेमिकल स्मोक का, एक कंपोनेंट जो है आपके पास एक्रोलिन भी है। तो ध्यान क्या रखना है, photochemical smog is an oxidising nature, reducing nature नहीं बेटा। तो ये आपके पास आंसर आ गया। In the stratosphere CFC releases chlorine free radical which reacts with ozone to give ClO free radical and O2। देखें जैसे फॉर एग्जांपल CF2Cl2 आपके पास क्या है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, स्ट्रेटोस्फीयर में ये फ्री रेडिकल में कन्वर्ट हो जाएगा, CF2Cl plus chlorine free radical, ठीक है। अब ये जो क्लोरीन फ्री रेडिकल है ये ओजोन से रिएक्ट करेगा, ClO plus O2 ये बना देगा। तो ये स्टेटमेंट तो करेक्ट है।
Peroxy acetyl nitrate is a component of photochemical smog, ये भी करेक्ट स्टेटमेंट है, आंसर नहीं हो सकता। स्टेटमेंट करेक्ट है लेकिन इस क्वेश्चन का आंसर नहीं है। ये देखेंगे, ध्यान रखते ध्यान रखेंगे बेटा, यहां पर भी पीएएन है, पेरोक्सी एसिटाइल नाइट्रेट। एक पीएएन आप पॉलीमर चैप्टर में भी पढ़ते हैं, पढ़ते हैं पीएएन, पॉलीएक्राइलोनाइट्रेट, पॉलीएक्राइलोनाइट्राइल। बात समझ में आ रही है? आंसर आ गया आपके पास सेकंड, ठीक है। 88 सही कथन आपको पहचानना है, correct statement, correct statement. This compound has one chiral atom, incorrect statement है, इसमें कायरल है ही नहीं, इसमें किसी तरह का कोई भी कायरल एटम नहीं है। आपको करेक्ट चेक करना है तो ये आंसर आपका नहीं हो सकता। This can show cis trans geometrical isomerism, बिल्कुल सही है, आप सेकंड में सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म बड़ा इजीली ऑब्जर्व कर सकते हैं बेटा। ये सिस फॉर्म हो गया, ये ट्रांस फॉर्म, ये करेक्ट स्टेटमेंट है। ये कैसा स्टेटमेंट है? करेक्ट स्टेटमेंट है। थर्ड देखें, eclipse form of ethane is more stable than staggered. Ethane के सांत्रित संरूपण की तुलना में एथेन का ग्रसित संरूपण अधिक स्थायी होता है। बेटा स्टैगर्ड सांत्रित और इक्लिप्स्ड ग्रसित, इक्लिप्स्ड और स्टैगर्ड, इनमें से मोर स्टेबल स्टैगर्ड होता है। मोर स्टेबल कौन सा होता है? स्टैगर्ड होता है। तो स्टेटमेंट गलत है। These two are functional isomers, not, these two are not isomers, these two are not isomers due to different molecular formula. इन दोनों का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला अलग-अलग है, इसलिए ये आइसोमर ही नहीं है, आइसोमर ही नहीं है, तो ये स्टेटमेंट भी रॉन्ग हो गया। तो बेटा जी इस क्वेश्चन में आंसर आपके पास क्या रहा? सेकंड आंसर क्या रहा? Second answer. 89 aniline diazotization कर रहे हैं बेटा, क्या कर रहे हैं? डाइएजोटाइजेशन। चलो देख लेते हैं। डाइएजोटाइजेशन अगर आप करेंगे डाइजोनियम सॉल्ट बनेगा। इसमें केसीएन से रिएक्शन जब आप करवाएंगे तो आपके पास बेंजोनाइट्राइल बनेगा। बेंजोनाइट्राइल में जब आप रिडक्शन प्रोसेस अप्लाई करेंगे तो आपको इस तरह से एक प्राइमरी अमाइन मिलेगा। ये एबीसी है, ये बनेगा। अब आपको चेक करना है करेक्ट ऑप्शन क्या है आपके पास, सही विकल्प आपके पास क्या है, ये चेक करना है। चेक करो क्या ए ऐसी स्ट्रक्चर रखता, देखो नहीं है। बी चेक करो, क्या बी ऐसा है, देखो ध्यान से चेक करो, नहीं है। क्या सी ऐसा है, बिल्कुल है, बिल्कुल है, सी ऐसा नहीं है। तो बेटा इस क्वेश्चन में आंसर क्या आया आपके पास, थर्ड। बड़े आराम से चेक करो, समझो, सिंपल क्वेश्चन, सारे रिएजेंट रिएक्शन एनसीईआरटी बेस्ड है। डायजोनियम सॉल्ट है, वाटर है, हीट है। एनसीईआरटी कौन से चैप्टर में बेटा ये? Phenol, methods of preparation of phenol, methods of preparation of phenol. तो पहला पार्ट आपके पास होगा फिनॉल, ठीक है। फिनॉल में मैंने ऐड किया है डाइल्यूटेड HNO3। Phenol में जब डाइल्यूटेड HNO3 add करेंगे तो ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल प्लस पैरानाइट्रोफिनॉल का मिक्सचर मिलेगा, और डाइल्यूट की जगह अगर मैं कॉन्सेंट्रेटेड HNO3 add कर देता तो पिक्रिक एसिड बनता, लेकिन अभी डाइल्यूटेड HNO3 है तो आपको यहां एक मिक्सचर मिलेगा ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल प्लस पैरानाइट्रोफिनॉल। आंसर क्या जाएगा बेटा? फोर्थ, फोर्थ आंसर आ गया। बात समझ में आ गई बेटा? ठीक है। तो ये मैंने आपको ऑर्गेनिक CHEMISTRY की जो क्वेश्चन थे उनका सॉल्यूशन बता दिया है आपको। बेटा 17 जुलाई का जो एग्जाम देना है उससे पहले दिन बिल्कुल रिलैक्स मोड में रहना है आपको। अपना मनपसंद कोई गाना सुन सकते हैं, ऐसा कुछ काम करेंगे जिससे आपको कोई मेंटल स्ट्रेस नहीं हो, कोई फिजिकल स्ट्रेस नहीं हो। आपको 16 जुलाई को पढ़ाई से रिलेटेड कुछ बात नहीं करनी चाहिए। एंजॉय करें। अपने किसी दोस्त के साथ बात कर रहे हैं तो पढ़ाई को लेकर के बात नहीं करेंगे। उसका रीजन है, बाई चांस आपके फ्रेंड ने आपसे कोई क्वेश्चन पूछा और आपको वो आंसर नहीं आया तो आप स्ट्रेस में आ जाएंगे, बिना वजह टेंशन में आ जाएंगे। इसलिए 16 जुलाई को अपने फ्रेंड के साथ, अपने टीचर के साथ, अपने मम्मी पापा के साथ आपको पढ़ाई से रिलेटेड कोई बात नहीं करनी चाहिए।
आप अपना Best देंगे एग्जाम में तो रिजल्ट Best अपने आप आ जाएगा बेटा। बिल्कुल स्ट्रेस फ्री रहेंगे। 17 जुलाई से पहले आपको अच्छे से नींद लेनी है। बिल्कुल 17 जुलाई को आप उठें, अपने आप को जब आपकी नींद पूरी हो जाएगी तो आप अपने आप को तरोताजा महसूस करेंगे। आराम से दैनिक क्रियाओं से निवृत्त होकर के, नहा करके अच्छे से बैठें, थोड़ा सा मेडिटेशन करें, अपने ईश्वर को धन्यवाद दें कि उन्होंने आपको इस लायक बनाया कि आप एक ऐसे प्रोफेशन के लिए एग्जाम देने जा रहे हैं जो लोगों की जिंदगी को बचाता है। बेटा अपने मां-बाप को याद करें, अपने गुरुजन को याद करें, अच्छा रिलैक्स मोड में रहें, कोई स्ट्रेस नहीं, कोई टेंशन नहीं। समय से पहले एग्जाम सेंटर पर पहुंच जाएं। जो भी आपके एडमिट कार्ड में पॉइंट्स लिखे हुए हैं वो आपको अच्छे से पढ़ लेने चाहिए, उसी के अकॉर्डिंग आपको एग्जाम सेंटर पर पहुंचना चाहिए, जिससे आपको किसी तरह से कोई समस्या का जो है सामना न करना पड़े। समय से पहले ही एग्जाम पर पहुंचेंगे, लास्ट टाइम तक का वेट नहीं करेंगे, ठीक है। Best ऑफ लक, लगे रहें, अपना Best दें, अपना Best दें, रिजल्ट ऑटोमेटिक Best हो जाएगा बेटा। जय CLC, thank you बेटा।
Hello friends, myself Nadeem, team chemistry. तो आज हम लोग दंगल10 का पेपर डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसमें मैं आपको फिजिकल CHEMISTRY का पार्ट डिस्कस करने जा रहा हूँ। फर्स्ट जैसे क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 63, the solubility of AgCl in pure water, then calculate the new solubility. देखो प्योर वाटर में <clears throat> इतना दिया, इसका मतलब AgCl का केएसपी कितना आएगा, एस स्क्वायर, ठीक है। सॉल्युबिलिटी दिया है तो केएसपी तो आ ही जाएगा कम से कम 1.5 point five into ten to the power minus two का स्क्वायर, ये हो जाएगा। ये केएसपी आ गया। अब केएसपी बाकी कंसंट्रेशन चेंज करने से तो चेंज होता नहीं है। AgCl का अगर आप देखोगे in the presence of barium chloride, तो ये आएगा Ag positive plus Cl minus, ये S हो गया, ये भी S होगा। और बेरियम क्लोराइड से कितना आएगा? कॉमन आयन क्लोरीन, क्लोराइड कितना आएगा? 0.02 इंटू टू, मतलब ये आएगा 0.04 एस प्लस, इतना हमारे पास क्लोराइड होगा। तो 1.5 point into ten to the power minus two का square K S P equal to S into S plus zero point zero four. अब देखो इसके रिस्पेक्ट में ये तो नेग्लेक्ट हो जाएगा, तो एस इक्वल टू कितना आएगा? 1.5 into one point five ten to the power minus four square divided by zero point zero four. Yes, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। For which of the following are correct for first order kinetic reaction. तो देखो टी फिफ्टी कितना होता है? Zero point six nine three divide by K, और टी एवरेज कितना होता है? One point four into T half, one point four one approximate. और T seventy five, T seventy five कितना होता है? Two times of T half के आसपास आएगा इतना। तो सबसे ज्यादा कौन सा हो गया? टी फिफ्टी सेवेंटी फाइव, फिर टी एवरेज, फिर टी फिफ्टी, ये आ जाएगा। ठीक है, next, for which of the following change delta H not equal to delta E. तो डेल्टा एच इक्वल टू होता है delta E plus delta N G R T. Delta N G पर देख लो, इक्वल किसमें नहीं होगा, जब डेल्टा एन जी जीरो होगा तभी ना। तो देखो इसमें डेल्टा एन जी जीरो है, गैस, इसमें तो गैस ही नहीं है, इसमें डेल्टा एन जी जीरो है, इसमें डेल्टा एन जी जीरो नहीं है। वन माइनस हाफ तो जीरो तो नहीं आएगा, तो डेल्टा एच डेल्टा ई के इक्वल नहीं होगा, तो ये आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 66 देखते हैं। यहाँ पे देखो केपी इक्वल टू क्या बोला हुआ है, केसी। तो KP equal to KC R T power क्या होता है, डेल्टा एन जी। अब डेल्टा एन जी की वैल्यू जीरो आनी चाहिए तभी बात बनेगी। तो देखो ये तो गैस, अच्छा देखो यहां पर ना सॉलिड है, यहां पर सॉलिड है, solid F E three O four magnetite, ठीक है। तो फोर माइनस फोर जीरो हो जाएगा, समथिंग पावर जीरो कितना आएगा वन, तो आंसर कौन सा हो जाएगा, second. Next, which of the following has pH is equal to near about one. ठीक है, देखो एसिड है बेस सभी में, तो आप जानते हो <clears throat> लगना क्या है, एन वन we one, या चलो इसको डायरेक्ट कर लेते हैं, M one V one minus of M two V two equal to M final V final. अब ऐसा हमारा एम फाइनल आ जाए कि उसका पीएच क्या आ जाए, वन आ जाए। तो देखो जैसे मैं डायरेक्ट ही कर देता हूँ इसमें, आप एक बार फोर वाला देखते हैं। 75 five into one by ten कितना होगा, 7.5 एसिड है और ये बेस कितना है, <clears throat> इंटू कर दो 2.5 equal to M final into total volume कितना हो जाएगा 100। ये कितना हो गया 7.5 माइनस 2.5, 7.5 माइनस 2.5, तो ये कितना आ जाएगा जीरो, और यहाँ पे कितना आ जाएगा 5। ठीक है, तो एम फाइनल कितना आ रहा है हमारा, एम फाइनल आ रहा है 5 डिवाइडेड बाई 100। ठीक है, तो ये कितना आ रहा है, ये तो वन के आसपास नहीं आ रहा वैसे, zero point zero five, zero point zero five, तो ये आ जाएगा वन के आसपास, नियर वन, तो ये आ जाएगा five into ten to the power minus two ना, तो ये आ जाएगा। अब इसका पीएच लोगे, एसिडिक बफर है, अरे एसिडिक है ये, तो पीएच लोगे तो कितना आएगा, two minus log five, log five point seven होता है, तो टू माइनस पॉइंट सेवन, ये कितना आ जाएगा one point three, one point three के आसपास आ रहा है, near to, near about one, near to one, equal to near one. अच्छा दूसरा चेक कर लेते हैं, ये वन पॉइंट थ्री चलो आ गया, दूसरा देखते हैं नियर टू वन कौन सा आ रहा है। दूसरा देख लेते हैं, कोई जैसे 55 45 देख लेते हैं ये वाला, ये तो नियर टू वन नहीं आएगा, एसिड ही कम से कम ज्यादा होना चाहिए ना, ये तो देखो सेवन आ जाएगा बराबर ही है। अब यही इसी को चेक कर लेते हैं, 5.5 acid minus 4.5 equal to कितना आएगा, 55 45 100 इंटू एम, तो एम इक्वल टू कितना आ जाएगा 1, 5.5 माइनस 4.5 1 बाई 100, तो ये हो गया 10 to the power minus two, तो एम कितना आ रहा है, और एम आ गया टेन टू माइनस टू, तो पी एच कितना आएगा टू, नियर टू वन देखो फोर ही आएगा, one point three near to one. ठीक है, तो orbital angular momentum, orbital angular momentum of three D, तो एल की वैल्यू क्या होती है two, orbital angular momentum equal to क्या होता है, root L L plus one H upon two pi. तो ये रख दो आप, एल की value two, two plus one H upon two pi बाहर है बट रूट के, थ्री टू जा सिक्स, ये आ जाएगा root six H upon two pi.
नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, choose the incorrect statement respect to physisorption. Not specific होता है, सही है। Van der Waals force, not activation energy needed, enthalpy of adsorption, तो इसका ये तो केमिसॉर्प्शन का होता है। फिजिसॉर्प्शन का 20 टू 40 के आस, 40 के आसपास होता है, तो यही वाला गलत है, incorrect statement. Next, 5 ml of gaseous hydrocarbon C X, C X H Y plus O two gives C O two plus H two O. ये हमारे पास है 5 एम एल और 30 एम एल ये डाल रखा है। अब आप देखो resultant gas on cooling found to 25 M L, 25 M L gas हमारे पास है, तो गैस क्या क्या हो सकती है? एक तो ये बचा हुआ है O2 left plus CO2 formed, दो चीजें हो सकती हैं। अब कह रहा है कि 10 M L absorb by NaOH। NaOH क्या होता है? बेस, तो वो किसको एब्जॉर्ब किया होगा? एसिडिक ऑक्साइड या एसिड को। तो इसका मतलब ये इसके मतलब ये 25 में CO2 कितना था? 10 था, तभी एब्जॉर्ब हुआ। चलो CO2 तो आ गया 10। अब बचा क्या? लेफ्ट, लेफ्ट O2 हमारे पास कितना बचा? 15। 30 था और 15 अभी बचा हुआ है, तो इसका मतलब 15, इसका मतलब रिएक्ट किया। अब हमें इससे आइडिया लग जाएगा। देखो x निकाल देते हैं POAC लगा के, फॉर x, फॉर x तो 5 इंटू x इक्वल टू इधर का कार्बन इधर का कार्बन 10 इंटू 1, x की वैल्यू कितनी आ गई? 2। अब x की वैल्यू 2 सब में है। अब ये निकालना पड़ेगा तो इसका मोल चाहिए, y को कंजर्व करोगे तो 5 इंटू वाई इक्वल टू इसका चाहिए ना वॉल्यूम, तो पहले इसका वॉल्यूम निकाल लेते हैं। तो ऑक्सीजन कंजर्व कर लो, for H two O 15 into two equal to 10 into two plus volume of H two O into one by the conservation of oxygen. तो वॉल्यूम ऑफ एच टू ओ देखो कितना हो गया, 30 माइनस ट्वेंटी, टेन आ जाएगा, ये आ गया 10। अब y निकालना है तो h को कंजर्व कर लो, h को कंजर्व कर लो, तो देखो 5 into y equal to 10 into two, y equal to कितना आ रहा है? 4। थर्ड आंसर हो जाएगा। यस, POAC लगा कर सकते हो। नेक्स्ट, हेनरी कांस्टेंट, आप जानते हो के एच जो होता है, ऐसे कर लो आप, इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू क्या होता है? सॉल्युबिलिटी। सॉल्युबिलिटी, तो टेम्परेचर बढ़ाओगे तो सॉल्युबिलिटी घटेगा, तो के एच की वैल्यू क्या होगी? बढ़ेगी। आप ऐसे कर सकते हैं, increase with increase the temperature.
Next, which of the following will produce buffer solution when mixed in equal volume? Equal volume में बफर कैसे बनेगा? तो इसके लिए मैं डायरेक्ट आपको थर्ड वाले पे चलता हूं ना, NH4OH plus HCl, तो ये क्या बनाएगा? NH4Cl plus water. Equal volume है तो चलो भाई देखो ये मोलैरिटी दिया हुआ है, तो 0.1 इंटू मान लेते हैं V litre है वॉल्यूम, इसका मोल आ गया, इसका मोल 0.05 इंटू V litre, ये जीरो। अब आप देख रहे हो कि लिमिटिंग यही होगा, हाँ लिमिटिंग ये वाला होगा, तो ये कितना बनेगा? 0.05 VL, ये जीरो। अब इसमें से माइनस करोगे तो 0.05 VL ही बनेगा। तो देखो ये बफर सोल्यूशन हो गया, क्योंकि इसमें देखो एक वीक बेस बन रहा है, उसी का स्ट्रांग बेसिक सॉल्ट है। आंसर कौन सा हो जाएगा? थर्ड। बाकी आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो electrode potential of Mg electrode varies according, ये दे रखा इक्वेशन भी दे दिया हमने। अब आपको पूछ रहा है ग्राफ इसके बीच में और लॉग Mg plus. अब देखो log, log of Mg plus two है, तो लॉग ऑफ Mg plus इसको ऊपर ले जाओ तो ये प्लस हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? ये प्लस हो जाएगा। अगर उसको ऊपर ले जाओगे तो प्लस हो जाएगा। तो ग्राफ कैसा बनेगा? Y equal to C plus M X का स्लोप इंटरसेप्ट सब पॉजिटिव आना चाहिए, तो सेकेंड आंसर आ जाएगा, ठीक है। फिजिकल, ओके ओके, तो फिजिकल में 96 देख लो, AgCl की सॉल्युबिलिटी, तो आप जानते हैं on increase the, on increasing the common ion, common ion solubility, solubility decreases. तो देखो यहां से तो कोई कॉमन आयन नहीं लगेगा, तो सबसे ज्यादा तो S1 होगा, S1 मतलब इस मीडियम में। यहां पे कितना कॉमन आयन लगा AgCl का? 0.02। यहां पे कितना लग रहा है? 0.01। और AgNO3 में कितना लग रहा है? 0.05। तो सबसे ज्यादा कहां पे लग रहा है कॉमन आयन? <clears throat> AgNO3, मतलब सबसे कम S4 होगा, सबसे ज्यादा S1 और सबसे कम S4। अब आगे बढ़ते हैं, उसके बाद इन दोनों में ज्यादा सॉल्युबिलिटी, इसमें कॉमन आयन कम लग रहा है, तो S3 का S2 से ज्यादा होगा, तो आंसर कौन सा हो जाएगा इसमें? Third. Next, which of the following graph correspond to one node. तो जितना बार कट करेगा ना उतने नोड होते हैं। तो देखो यहाँ पे एक कट है, ये तो एक्चुअली में ये पैरेलल चला जाता है ऐसे ना, पैरेलल है, जस्ट टच कर रहा है ना। तो देखो यहाँ पे दो बार कट किया, दो नोड हो गया, यहाँ टच, यहाँ जस्ट टच, तब तो आंसर कौन सा हो जाएगा? सेकंड। एक कट आया ना वहां पे, तो वो एक नोड को रिप्रेजेंट करता है।
Which of the which is correct sequence for of the osmotic pressure of 0.01 m aqueous solution? तो आप जानते हो पाई इक्वल टू क्या होता है, I C R T. I into C जिसका ज्यादा होगा उसका ऑस्मोटिक प्रेशर भी क्या होगा, ज्यादा होगा। तो आई इंटू सी देख लो, इसका क्या आएगा, आई की वैल्यू कितना है 5, इसका आई की वैल्यू कितना आएगा 4, इसका आई की वैल्यू आएगा 3, इसका आई की वैल्यू कितना आएगा 1। तो ए मतलब pi one, pi two, pi three, pi four, pi one, pi two, pi three, pi four, ये आ जाएगा आई इंटू सी। कंसंट्रेशन तो सभी का सेम ही है। नेक्स्ट, हीट ऑफ कंबशन दिया हुआ है, the best fuel, best fuel कौन सा होता है, पर ग्राम के लिए डिफाइंड है, पर ग्राम, पर ग्राम के लिए डिफाइंड होता है। जैसे कोई एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे एक एग्जांपल ले लेता हूँ सी एच फोर जैसे, तो सी एच फोर के 16 ग्राम का दिया हुआ है कितना, इतना, इतना हीट जनरेट कर रहा है 212.8, तो पर ग्राम कितना करेगा 212.8 डिवाइड बाई 16, ये हो गया। ऐसे ही सबका चेक कर लेना, जिसका पर ग्राम ज्यादा होगा वही Best फ्यूल होता है, उसी की ऐसे बोल देते हैं, उसी की कैलोरीफिक वैल्यू भी क्या होती है, ज्यादा होती है, ठीक है। Next, Henry's law, log of x by m equal to k log k plus one by n log of p। तो y इक्वल टू क्या आएगा, c plus m x, c plus m x का ग्राफ ये वाला है, c plus m x का ग्राफ ये वाला है, ठीक है। अच्छा यहाँ पे देखो x by m है, पहले तो x by m है, तो आंसर कौन सा हो जाएगा हमारा, फर्स्ट हो जाएगा। तो ये था सारा फिजिकल CHEMISTRY का पार्ट, ठीक है। तो बाकी NEET के लिए सभी को ऑल द Best, बस फोड़ के आना है, ठीक है। मिलते हैं फिर एक Best रिजल्ट के बाद आपसे, ओके, और किसमें, विजय उत्सव में। Thank you very much.
Hello students, मैं Navratan Jangid, team CHEMISTRY, team CLC। स्वागत है आपका CLC दंगल Test Series में। स्टूडेंट्स, आज का दंगल काफी विशेष है क्योंकि CLC में आपने सैकड़ों टेस्ट आपने दिए, उसमें आपने CLC में आज ये अंतिम टेस्ट के रूप में दंगल10, उम्मीद आपका ये पेपर बहुत ही अच्छा गया होगा। और फाइनल दंगल जो आप दो दिन बाद में दे, देने जा रहे हैं, उम्मीद ही नहीं स्टूडेंट्स, पूर्ण विश्वास है कि वो बहुत ही आपका अच्छा होगा और आपका उज्जवल भविष्य की नींव बनेगा। स्टूडेंट, आपने बहुत मेहनत की है और वो मेहनत अपने को पूरी की पूरी मेहनत अपने को टेस्ट में उतारनी है। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ में अपन देखने जा रहे हैं स्टूडेंट इनऑर्गेनिक पार्ट का VIDEO SOLUTION। देखिए इसमें अगर कोई क्वेश्चन आपका गलत हुआ है तो उसको अपन चेक करते हैं। स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर अपने पास सबसे पहले 55 की अगर अपन बात करें तो 55 नंबर क्वेश्चन जो है वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, अ, क्वेश्चन है। फॉस्फोरस की रिएक्शन एनएमएच से करवाते हैं तो स्टूडेंट फॉस्फीन फॉर्मेशन की रिएक्शन है।
तो अगर अपन स्टूडेंट फॉस्फीन का फॉर्मेशन करवाते हैं स्टूडेंट सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ में रिएक्शन करवाते हैं तो यहाँ पर बनता क्या है स्टूडेंट, फॉस्फीन बनता है और सोडियम हाइपोफॉस्फाइट बनता है N A S two P O two. Student ये रिएक्शन एक डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन है, इसमें ऑक्सीडेशन नंबर यहाँ पर जीरो होगा, यहाँ पर माइनस तीन होगा और यहाँ पर कितना होगा फॉस्फोरस का प्लस वन। अगर किसी एटम का ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ भी रहा है और घट भी रहा है, है ना, तो इस टाइप का इंट्रामोलिकुलर रिएक्शन जिसमें एक ही एलिमेंट सेम एलिमेंट ऑक्सीडाइज भी हो रिड्यूस भी हो, इस टाइप की रिएक्शन को क्या बोलते हैं, डिस्प्रपोर्शनेशन। तो यहाँ पर डिस्प्रपोर्शनेशन हो रहा है, ये तो स्टूडेंट रिडक्शन हो गया और ये क्या हो गया यहाँ पर ऑक्सीडेशन, ठीक है। तो बात यह है कि इसमें आंसर आपका कौन सा हो जाएगा, थर्ड हो जाएगा। लेकिन स्टूडेंट इसमें एक चीज ध्यान रखें, पी ब्लॉक में ये क्वेश्चन अपने आप में इस टाइप की और जितनी भी डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन है उनको भी रिप्रेजेंट करता है, उन रिएक्शंस को भी आपको वैसे उतना ही इंपॉर्टेंस देना है। जैसे कुछ एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ, जैसे Cl2 की रिएक्शन आपने वाटर के साथ में करवाई तो स्टूडेंट क्या बनता है, HCl और HOCl। इसी टाइप से अगर आपने Br2 की रिएक्शन अगर आपने वाटर के साथ में करवाई तो स्टूडेंट क्या बनता है, HBr और HOBr। क्या ये रिएक्शन भी डिस्प्रपोर्शनेशन है क्या? बिल्कुल। यहाँ पर ऑक्सीडेशन नंबर कितना होगा, जीरो। यहाँ पर क्लोरीन या ब्रोमीन की बात करें तो माइनस वन, यहाँ पर Cl या Br का ऑक्सीडेशन नंबर देखें तो प्लस वन, तो यहाँ पर देखो हेलोजन का ऑक्सीडेशन नंबर घट भी रहा है और बढ़ भी रहा है, ये भी डिस्प्रपोर्शनेट रिएक्शन है। स्टूडेंट कुछ रिएक्शन और देखते हैं अपन, जैसे फॉर एग्जांपल एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन है Cl2 की रिएक्शन अगर आप NaOH के साथ में करवाते हो हॉट और कंसंट्रेटेड, तो आप जानते हो कि ये रिएक्शन भी डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन है, NaCl और NaClO3 बनता है और क्या बनता है स्टूडेंट इसके अंदर वाटर। आप जानते हो यहाँ पर है ना ऑक्सीडेशन नंबर जीरो होगा, यहाँ पर क्लोरीन का माइनस वन होगा और यहाँ पर स्टूडेंट कितना होगा प्लस का फाइव। तो ऑक्सीडेशन नंबर देखो यहाँ पर भी घट रहा है और बढ़ रहा है सेम एलिमेंट का, ये भी डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन है। स्टूडेंट इस रिएक्शन के अंदर अगर आप यहाँ पर हॉट और कंसंट्रेटेड की जगह अगर आप स्टूडेंट यहाँ पर आप कोल्ड ले लेते हैं, ठीक है ना, ये रिएक्शन मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये रिएक्शन जनरली पूछी जाती है, कोल्ड और डाइल्यूट अगर आपने ले लिया तो प्रोडक्ट क्या बनेगा स्टूडेंट, NaCl और NaClO और क्या बनेगा वाटर। तो ये रिएक्शन भी डिस्प्रपोर्शनेशन है क्योंकि क्लोरीन का ऑक्सीडेशन नंबर जीरो से माइनस वन घट भी रहा है और बढ़ भी रहा है। तो ये स्टूडेंट मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि आप जो है ये क्वेश्चन अपने आप में ऐसी टाइप की सभी रिएक्शन को रिप्रेजेंट करता है जो NEET के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट होती है। अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर फाइव है ना फिफ्टी टू। इस क्वेश्चन में स्टूडेंट क्या पूछा है आपको दे रखा है the increasing stability of molecular species as follows. आपको नाइट्रोजन की स्पीसीज स्टूडेंट दे रखी है और कौन कौन सी स्पीसीज दे रखी है देखो student, N two, N two plus, N two minus और N two minus two. Total number of electron student यहाँ पर फोर्टीन है, यहाँ पर थर्टीन है, यहाँ पर फिफ्टीन है और यहाँ पर सिक्सटीन है।
अगर अपन बॉन्ड ऑर्डर की बात करें स्टूडेंट, तो बॉन्ड ऑर्डर आप जानते हो आठ, आठ के बाद में bond order, resulting bond order आएगा। तो आठ के बाद में अपन जानते हैं कि छह इलेक्ट्रॉन बीएमओ में जाएँगे, ठीक है ना। यहाँ पर इलेक्ट्रॉन अगर एक कम हुआ है तो वो बीएमओ से हुआ है स्टूडेंट्स, और यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन बढ़ा है तो वो एबीएमओ में बढ़ा है, और यहाँ पर इलेक्ट्रॉन अगर दो बढ़े हैं तो pi star two P X pi star two P Y में बढ़े हैं। तो यहाँ पर बॉन्ड ऑर्डर स्टूडेंट कितना आएगा, 3.0, 2.5, 2.5 और यहाँ पर 2.0। बॉन्ड ऑर्डर तो यहाँ पर स्टूडेंट इक्वल है, ठीक है ना, बॉन्ड ऑर्डर का तो ये मैटर है, लेकिन बॉन्ड एनर्जी या फिर स्टेबिलिटी की अगर अपन बात करें तो स्टूडेंट यहाँ पर सोचने वाली बात है कि जिसमें एबीएमओ में इलेक्ट्रॉन ज्यादा होता है उसकी स्टेबिलिटी थोड़ी कम होती है। तो यहाँ पर स्टेबिलिटी की बात करें स्टूडेंट तो N to, N to के बाद में एन टू प्लस और उसके बाद में N two minus, N two minus को बाद में क्यों लिया, क्योंकि इसके एंटी बॉन्डिंग के अंदर इलेक्ट्रॉन है जबकि एन टू प्लस में नहीं है। तो स्टूडेंट इसके हिसाब से आपका आंसर कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर 53। 53 क्वेश्चन में सी एस आई थ्री के बारे में अपने को पूछा, काफी फेमस क्वेश्चन है student. C S, C S I three के बारे में अगर अपन बात करें, सी एस आई थ्री के बारे में अपन बात करें तो स्टूडेंट ये तो अपन जानते हैं कि सीजीएम हमेशा प्लस वन शो करेगा, तो यहाँ पर माइनस वन आएगा, इसका मतलब इसके अंदर स्पीसीज कौन सी है, आई थ्री माइनस, जो कि एक पॉलीहेलाइड स्पीसीज है, पॉलीहेलाइड स्पीसीज। ऐसे बी आर थ्री माइनस भी एक प्रकार से एग्जिस्ट करता है स्टूडेंट, ये दोनों एग्जिस्ट करते हैं और इनमें हाइब्रिडाइजेशन भी काफी इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। लेकिन ध्यान रखना student, C L three minus और एफ थ्री माइनस जो है वो एग्जिस्ट नहीं करती है, ठीक है ना। ये स्टेरिक क्राउडिंग के कारण और ये वैकेंट ऑर्बिटल यहाँ पर एब्सेंट है। अगर ये एग्जिस्ट करते भी हैं तो स्टूडेंट किसके साथ में करेंगे, ये भी आप थोड़ा ध्यान रख सकते हो, पोटेशियम, रूबिडियम और सीजीएम। जनरली ये क्वेश्चन जब आता है तो इनके साथ में ही ये पॉलीहेलाइड दे रखा होता है, तो आंसर will be 4, जिसमें सी एस प्लस और आई थ्री माइनस स्पीशीज होगी। स्टूडेंट नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 54। क्वेश्चन नंबर 54 देखो कौन सा, uh, which of the following will have 3 stereo isomer. तो तीन आइसोमर आपको देखने हैं, स्टीरियो मतलब ज्योमेट्रिकल और ऑप्टिकल आपको दोनों चेक करने हैं। तो स्टूडेंट पहला ऑप्शन आपको दे रखा है सी आर। अब ये वाला जो केस है इसमें कोऑर्डिनेशन नंबर कितना है स्टूडेंट, 4। अब कोऑर्डिनेशन नंबर 4 है, हाइब्रिडाइजेशन अपन चेक करेंगे नहीं, है ना, चाहे एम ए थ्री बी बन रहा है तो इसके अंदर ज्योमेट्रिकल आइसोमर होगी नहीं, ऑप्टिकली इनएक्टिव हो गई। अब अगर अपन बात करें स्टूडेंट इस वाले केस के बारे में, तो इसमें कॉम्प्लेक्स एंटिटी आपकी एम ए का होल थ्राइस है, तो आप जानते हो कि इस ये ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म तो शो करेगा नहीं, ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म शो करेगा, तो डी और एल इसमें दो बनेंगे, इसमें टोटल स्टीरियो कितने आ जाएँगे, दो। अगला केस स्टूडेंट ये वाला है जिसके अंदर आप ये कह सकते हो कि इसमें अपने को क्या दे रखा है, एम ए का whole twice A two type का केस दे रखा है, ए का होल ट्वाइस ए टू।
इस केस के अंदर आपको पता है स्टूडेंट दो टाइप के ज्योमेट्रिकल आइसोमर बनेंगे और ये दो टाइप के ज्योमेट्रिकल आइसोमर कौन से होंगे। इसमें अगर मोनोडेंटेड लिगेंड जो है, अगर इसमें मोनोडेंटेड लिगेंड जो है वो आपने 90 डिग्री पर रख दिया तब तो सिस हो गया, और अगर आपने 180 पर रख दिए दो मोनोडेंटेड लिगेंड को तब ये क्या हो गया, ट्रांस। ठीक है, आप जानते हैं स्टूडेंट ज्योमेट्रिकल तो दो बन चुके हैं, बट ये इसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री के कारण ये ऑप्टिकली इनएक्टिव होगा और ये एक्टिव होगा, तो इसका एक और बन जाएगा डी और एल, दो हो जाएंगे ये, है ना। कुल मिलाकर इसमें नंबर ऑफ आइसोमर कितने आ रहे हैं, तीन। तो ये आंसर आपका ठीक बैठ रहा है। अब इस वाले क्वेश्चन में देखते हैं तो इसमें और इसमें कोई अंतर नहीं है स्टूडेंट, एम ए का होल ट्वाइस, है ना, ए बी टाइप का केस है, है ना। तो इसमें अगर ये ए बी जो है वो परपेंडिकुलर आप रख रहे हो तब तो सिस हो जाएगा, और इसको अगर आप 180 पर रख रहे हो तो क्या, क्या हो जाएगा, ट्रांस। तो फिर से अपन कह सकते हैं कि ट्रांस वाला जो होगा ऑप्टिकली इनएक्टिव होगा और सिस जो है ऑप्टिकली एक्टिव होगा, तो वहां पर कुल मिलाकर स्टीरियो कितने बन जाएंगे, तीन। आंसर कौन सा होगा स्टूडेंट, फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर 55। स्टूडेंट इस क्वेश्चन के अंदर देखो, which of the following statement is not correct from the view point of molecular orbital theory. अपन जानते हैं स्टूडेंट अकॉर्डिंग टू एमओटी, ठीक है ना, अकॉर्डिंग टू एमओटी अगर आप ये कह सकते हो कि बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन और एंटी बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन अगर बराबर आ जाए तो कंपाउंड जो है वो एग्जिस्ट नहीं करता, डज नॉट एग्जिस्ट। अब अगर अपन इसमें बात करें, फर्स्ट ऑप्शन में आपको बी टू दे रखा है student, total number of electron इसमें कितने हो गए, आठ। एक सेकंड ऑप्शन में आपको एच टू दे रखा है स्टूडेंट, इसके अंदर टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन चार। तो आप जानते हो आठ इलेक्ट्रॉन का केस जो है वो बॉन्डिंग और एंटी बॉन्डिंग में इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, बराबर, तो ये मॉलिक्यूल एग्जिस्ट करेगा क्या, नहीं करेगा, तो ये स्टेटमेंट करेक्ट दे रखा है। एच टू मॉलिक्यूल बनेगा क्या, बिल्कुल इसमें चार इलेक्ट्रॉन है तो इसमें भी एन बी बराबर एन ए हो गया, तो ये कंपाउंड भी एग्जिस्ट नहीं करेगा, लेकिन ये बात यहां तक ठीक दे रखी है। अब आगे एच टू प्लस, तो स्टूडेंट एच टू प्लस के अंदर टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने हो गए, तीन। तो आप जानते हो sigma one S two sigma star one S one, तो इसके अंदर N B greater than N A है, तो ये मॉलिक्यूल स्टेबल होगा, तो ये आगे की बात भी सही दे रखी है। अगर अपन स्टूडेंट इसमें बात करें सेकंड पीरियड के समनाभिकीय अणु में नाइट्रोजन का बंध सामर्थ्य सबसे ज्यादा होता है, तो बिल्कुल आप सेकंड पीरियड में अगर आप B two C two N two O two F two की बात करते हो तो एन टू के अंदर बॉन्ड ऑर्डर सबसे ज्यादा आता है, तो ये बात भी करेक्ट दे रखी है। नाइट्रोजन अणु के मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स की एनर्जी का ऑर्डर आपको पूछा है, तो नाइट्रोजन में 14 है स्टूडेंट, तो 14 तक डायग्राम जो है वो स्टूडेंट किस टाइप का रहता है, आप जानते हो ऊपर का डायग्राम इस टाइप का रहता है। ये कौन सा ऑर्बिटल है, पाई टू पी एक्स है, और ये कौन सा student, pi two P Y है। अगर इंटरन्यूक्लियर एक्सिस को आपने कौन सा ले रखा है, जेड ले रखा है, तो, तो ये pi star two P X हो गया, ये pi star two P Y हो गया, और ये कौन सा हो जाएगा, sigma star two P Z. तो स्टूडेंट अपने ये कह सकते हैं कि अगर आपके पास यहाँ पर आप कह सकते हो सिग्मा टू पी जेड को पहले दे रखा है तो ये पहले नहीं आएगा, ये पाई टू पी एक्स और पाई टू पी वाई के बाद आएगा, तो आंसर ये है ना, ये अपना स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है। आंसर कौन सा होगा, फोर्थ।
क्वेश्चन नंबर 56 की अगर अपन बात करें तो निम्न में से कौन से क्षारीय मृदा धातु सल्फेट की जल योजन एंथैल्पी उसके जालक एंथैल्पी से ज्यादा है? तो स्टूडेंट आप जानते हो कि जालक ऊर्जा और जलयोजन ऊर्जा, अगर अपन सॉल्युबिलिटी की बात करें तो सॉल्युबिलिटी की अगर अपन स्टूडेंट बात करते हैं तो ये तो नेगेटिव एनर्जी होती है सॉल्युबिलिटी की केस में, और ये रिक्वायर्ड एनर्जी होती है। अगर ये एनर्जी ज्यादा होने का मतलब है कि सॉल्युबिलिटी आपको पूछिए कि ज्यादा किसकी होगी, ठीक है ना। तो आप जानते हो कि, अ, फर्स्ट ए और सेकंड ए के अंदर अपन बात करें तो सॉल्युबिलिटी जनरली जो है वो फर्स्ट ए में इंक्रीज होती है और सेकंड ए में जनरली डिक्रीज होती है। तो सल्फेट की जनरली डिक्रीज होती है, उसमें बी एस ओ फोर जो है मोस्ट सॉल्युबल होगा, तो आंसर इसमें कौन सा होगा, फ-, है ना, फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं स्टूडेंट्स। क्वेश्चन नंबर है आपका, क्वेश्चन नंबर है स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर 57, क्वेश्चन नंबर 57। और इस क्वेश्चन के अंदर अपने को क्या पूछा है, कौन सा ऑक्साइड अम्लीय प्रकृति का होगा। तो इस ऑक्साइडों की अगर अपन बात करें, इसमें स्पेशली अपने को कौन सा ग्रुप दिया है, थर्ड ग्रुप दिया है, थर्ड ए। तो boron, aluminium, gallium, indium, thallium. अगर अपन इसमें नीचे जाते हैं तो स्टूडेंट आईपी का इन्वर्सली ऑर्डर होता है, है ना। बेसिक नेचर जो है वो, बेसिक नेचर जो है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है आईपी के, या फिर आप कह सकते हो ईएन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है एसिडिक कैरेक्टर। तो आप ये कह सकते हो कि अपन नीचे जाने पर एसिडिक कैरेक्टर जो है वो बढ़ेगा, ठीक है ना। अ, नीचे जाने पर एक प्रकार से बेसिक कैरेक्टर, आप जानते हो नीचे जाने पर आईपी घटेगा तो बेसिक कैरेक्टर बढ़ेगा। तो ऊपर वाले टॉप एलिमेंट आपका एसिडिक होगा, तो बी टू ओ थ्री आपका क्या होगा इसके अंदर एसिडिक होगा, और नीचे जाने पर ये L two O three amphoteric आ जाएगा और नीचे बे-, अ, बेसिक नेचर आ जाएगा। तो आंसर कौन सा होगा, फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर 58। क्वेश्चन नंबर 58 की बात करें स्टूडेंट तो ये इनर्ट पेयर इफेक्ट का क्वेश्चन है। इनर्ट पेयर इफेक्ट के अंदर अपन जानते हैं inert pair effect, inert pair effect जो है वो स्टूडेंट आप ग्रुप नंबर 13, 14 और 15 के अंदर आप लेते हो, ठीक है ना। और इसकी खास बात क्या होती है स्टूडेंट, अगर लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट में अगर इस ग्रुप की बोलूं तो इसकी प्लस वन होती है, इसकी प्लस टू होती है और इसकी कौन सी होती है प्लस थ्री। और हायर ऑक्सीडेशन स्टेट इस ग्रुप की अगर मैं लेता हूं यहाँ पर प्लस थ्री, प्लस फोर और प्लस फाइव। तो ध्यान रखना इनर्ट पेयर इफेक्ट में क्या होता है कि नीचे जाने पर लोअर, अ, टॉप टू, अगर आप बॉटम आप ग्रुप पे जा रहे हो टॉप टू बॉटम, तो stability of lower oxidation state तो बढ़ती है और stability of higher oxidation state जो है वो घटती है। तो अपने को ये जो एलिमेंट दे रखे हैं स्टूडेंट, ये, अ, नाइट्रोजन फैमिली वाले एलिमेंट हैं, तो आप जानते हो कि प्लस थ्री यहाँ पर लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट होगी, लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट की स्टेबिलिटी बढ़ेगी, ठीक है ना। तो फॉस्फोरस, आर्सेनिक, एंटीमनी, बिस्मथ ये नीचे की ओर जाने पर लोअर ऑक्सीडेशन की स्टेबिलिटी बढ़ रही है, हायर की बढ़ावा बता दिया, गलत हो गया, ठीक है ना। तो आंसर कौन सा हो जाएगा इसके अंदर, फर्स्ट।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर 59। The presence of both the Cu plus two and Cd plus two ions in a solution can be detected by। तो स्टूडेंट इसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, ठीक है ना, वो क्या है देखो, अगर अपन Cu plus two जो है उसकी रिएक्शन अगर अपन KCN के साथ में करवाते हैं तो स्टूडेंट पहले कंपाउंड बनता है K2CN2, ठीक है ना। अपन यहाँ पर बात करें कि KCN है ना, आप ये बोल सकते हो CuCN2, यहाँ पर पहले क्या बनेगा CuCN2, लेकिन यहाँ पर स्टूडेंट प्लस टू और यहाँ पर CN minus जो रिड्यूसिंग एजेंट का काम करता है और कॉपर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का, तो यहाँ पर इंट्रामोलिकुलर रिडॉक्स हो जाती है और इंट्रामोलिकुलर रिडॉक्स में यहाँ पर क्या बनता है CuCN plus CN2, ठीक है ना। अब आप ये कह सकते हो कि कॉपर प्लस वन में है और KCN अगर आपने एक्सेस में ले रखा है तो फिर फर्दर ये कंपाउंड किस में कन्वर्ट होता है K3CuCN4, तो आप ये कह सकते हो ऑक्सीडेशन नंबर यहाँ पर चेंज हो जाता है। तो यहाँ पर इंट्रामोलिकुलर रिडॉक्स नेचर के कारण इसमें तो बनने वाला प्रोडक्ट प्लस वन में बनेगा, ठीक है। और आप जानते हो कि ये एक प्रकार से परफेक्ट कॉम्प्लेक्स है, तो यहाँ पर H2S पास करने पर CuS का पीपीटी आपको नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आपने, अगर आपने CD ले लिया तो स्टूडेंट अगर अपन CD ले लेते हैं, है ना, CD plus two, तो वो CN minus के साथ में CdCN2 बनाएगा और CdCN2 फिर आगे और फर्दर KCN की प्रेजेंस में K2CdCN, ठीक है ना, K2CdCN4 बनेगा कॉम्प्लेक्स। और ये कॉम्प्लेक्स होता है स्टूडेंट इम्परफेक्ट कॉम्प्लेक्स, कहने का मतलब H2S पास करने पर CdS का पीपीटी आपको मिलेगा। तो कुल मिलाकर बात यह है स्टूडेंट, आप KCN और H2S से आप इन दोनों को है ना डिफ्रेंशिएट कर सकते हो। तो आंसर कौन सा होगा इसमें, 4। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर आपका है 60। आज 60 क्वेश्चन के बारे में अपन बात करें तो आपको इसमें करेक्ट स्टेटमेंट पूछा है। तो K2CrO4 is yellow and dichromate is orange colour, बिल्कुल करेक्ट बात है स्टूडेंट। डी ब्लॉक में डाइक्रोमेट और परमैंगनेट दोनों ही कंपाउंड आपको दे रखे हैं। अगला देखो, अगला जो ऑप्शन है उसको करने से पहले मैं बता देता हूं student, C R O four minus two तो आपके पास क्या हो गया, क्रोमेट हो गया, ठीक है ना, क्रोमेट। और C R two O seven minus two क्या हो गया स्टूडेंट, डाइक्रोमेट। क्या हो गया, डाइक्रोमेट। ये तो येलो कलर का होता है स्टूडेंट और ये आप जानते हो ऑरेंज रेड कलर का होता है। अब स्टूडेंट ये जो इक्विलिब्रियम में रहते हैं ये दोनों, और ये डिपेंड करता है, ये पीएच से अफेक्ट होता है। तो स्टूडेंट एसिडिक पीएच के अंदर तो आप ये कहते हो कि येलो कलर डाइक्रोमेट में कन्वर्ट हो जाता है और बेसिक मीडियम के अंदर जो है वो ये डाइक्रोमेट जो है क्रोमेट में चेंज होता है। तो देखो क्या बोला है, dichromate give chromate with KOH, तो बिल्कुल क्रोम है ना, डाइक्रोमेट जो है बेसिक मीडियम के अंदर क्रोमेट में कन्वर्ट होगा, ठीक है। Chromate gives dichromate with acid, तो एसिडिक है ना पीएच पर H plus बढ़ने पर जो है वो ये कौन से डायरेक्शन में जाएगा, फॉरवर्ड, तो आप ये कर सकते हो डाइक्रोमेट में कन्वर्ट होगा। तो स्टेटमेंट इसमें जो तीन दे रखे हैं तीनों ही क्या है स्टूडेंट्स, करेक्ट।
नेक्स्ट अपन क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 61, 61 क्वेश्चन की अगर अपन बात करें स्टूडेंट, साइक्लो ट्राई मेटा फॉस्फोरिक अम्ल की अपने को बात करनी है। देखो स्टूडेंट अपन जानते हैं कि एस थ्री पी ओ फोर क्या होता है, फॉस्फोरिक एसिड। क्या होता है, फॉस्फोरिक एसिड। अगर आप एक मॉलिक्यूल में से अगर आप गर्म करके वाटर मॉलिक्यूल निकालते हो तो अपन प्रीफिक्स लगाते हैं स्टूडेंट मेटा। तो अगर इसमें जो अगर एक मॉलिक्यूल में से आप अगर वाटर माइनस करते हो तो यहाँ पर कंपाउंड कौन सा बनेगा, एच पी ओ थ्री। इसका नाम क्या होगा, मेटाफॉस्फोरिक एसिड। और ये कंपाउंड जो ट्राइमर फॉर्म में रहता है और ट्राइमर फॉर्म में रहेगा तो स्टूडेंट कैसे इसकी स्ट्रक्चर बनेगी, देखो इसकी स्ट्रक्चर कुछ इस टाइप की बनेगी। डबल बॉन्ड ओ एच यहाँ पर होगा, डबल बॉन्ड ऑक्सीजन और O H, double bond oxygen और ओ एच। तो स्टूडेंट अगर अपन इसकी बात करें तो इसमें total number of pi bond कितने हैं, वन टू थ्री। और सिग्मा बॉन्ड की बात करें तो सिग्मा बॉन्ड आप काउंट करोगे तो टोटल कितने आ जाएंगे, टोटल आ जाएंगे आपके पास बारह। तो आंसर आपका कौन सा होगा, तीन डबल बॉन्ड है और बारह क्या है, सिंगल बॉन्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू। तो स्टूडेंट इसके अंदर आपको बहुत ही फेमस एक क्वेश्चन है। आप जानते हो कि वैसे तो आप जानते हो कि कार्बन कार्बन सिलिकॉन सिलिकॉन है ना, जर्मेनियम जर्मेनियम, नीचे जाने पर जो है वो बॉन्ड एनर्जी जो है वो डिक्रीज होती है। लेकिन अगर आप नाइट्रोजन ऑक्सीजन और फ्लोरीन वाले ग्रुप में अगर आप बात करो, क्लोरीन क्लोरीन ब्रोमीन ब्रोमीन, अगर आप इनमें अगर आप बात करते हो स्टूडेंट तो ये कार्बन वाले ग्रुप की तरह यहाँ पर ऑर्डर नहीं आएगा। वो क्यों नहीं आता है देखो इधर, क्योंकि यहाँ पर lone pair lone pair repulsion होता है और यहाँ पर lone pair lone pair repulsion के कारण एक्सपेक्टेड मैक्सिमम बॉन्ड एनर्जी की बजाय ये अपने ग्रुप के अंदर जो बी आर से नीचे आ जाएगा और इसकी बॉन्ड एनर्जी यहाँ आ जाती है और इसमें इसकी बॉन्ड एनर्जी का ऑर्डर यहाँ पर। तो सबसे ज्यादा वैसे नीचे जाने पर डिक्रीज होता है बट फ्लोरीन की बॉन्ड एनर्जी घटकर बी are to से भी क्या हो जाती है, कम। तो आंसर कौन सा होगा स्टूडेंट इसमें, इसमें सी एल टू सबसे ज्यादा, फिर बी are to, फिर एफ टू और उसके बाद में सबसे कम बॉन्ड एनर्जी किसकी होगी, आई टू की। तो ऐसा कौन सा ऑप्शन है स्टूडेंट, सी एल टू की जो है वो, ठीक है ना, इसके अंदर सबसे ज्यादा बॉन्ड एनर्जी किसकी होगी स्टूडेंट, सी एल टू की। तो आंसर आपका ये हो जाएगा, कौन सा, फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स। नेक्स्ट अपने इनऑर्गेनिक CHEMISTRY के जो क्वेश्चन है वो अपन देखते हैं स्टूडेंट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
तो अपन देखो स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा। तो अगर अपन बात करें क्वेश्चन नंबर अपन 91 की, तो 91 में P pi D pi bond की बात कर रखा है। तो स्टूडेंट एक चीज ध्यान रखना आप, जब भी अपन फॉस्फोरस सल्फर क्लोरीन के कंपाउंड देखते हैं तो इसके अंदर P pi D pi bond आपको मिलेगा। तो आप जानते हैं कि यहाँ पर जो पाई बॉन्ड होगा इसमें ऐसा कोई ऑर्बिटल नहीं है, ऐसा कोई एटम नहीं है जिसके पास डी ऑर्बिटल हो, तो आंसर आपका ये नहीं होगा। इसके अंदर जैसे अपन एन एच थ्री की बात करें तो यहाँ पर P pi D pi bond हो ही नहीं सकता और यहाँ पर पाई बॉन्ड ही नहीं है स्टूडेंट्स। अगर अपन बात करें यहाँ पर सी ओ एन ओ, तो एन ओ के अंदर पी पाई डी पाई नहीं होगा, सी ओ टू में नहीं होगा, एन ओ टू में नहीं होगा, इनमें तो अपन सोचेंगे भी नहीं, है ना, सी ओ में भी नहीं होगा। अब आप स्टूडेंट यहाँ पर आंसर कौन सा जाएगा, P two O three, P two O five और P O four minus three. Next question की बात करते हैं स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर 92। ये आपको पूछा क्या है इसके अंदर स्टूडेंट पूछा गर्म करने के पश्चात अचानक धीरे धीरे स्टील को, the process of heating and suddenly cooling. Student थोड़ा इसमें हिंदी इंग्लिश में थोड़ी सी दिक्कत है, इसमें सडनली कूलिंग की बात करती है तो क्वेंचिंग कहलाता है। ये स्टील फॉर्मेशन के अंदर इम्प्योरिटी की जो कार्बन की जो इम्प्योरिटी होती है उसको रेगुलेट करने के ये प्रोसेस होते हैं जो टेम्परेचर से अफेक्टेड होते हैं। अपन क्या करते हैं, स्टील को गर्म करते हैं और अपन गर्म करने के बाद सडनली अपन उसको अगर ठंडा करते हैं तो उसकी कुछ, इस मेथड को अपन क्वेंचिंग प्रोसेस बोलते हैं। और टेम्परिंग में क्या करते हैं अपन स्टूडेंट, अपन क्रिटिकल पॉइंट से टेम्परेचर से अपन गर्म करते हैं और मेल्टिंग पॉइंट से नीचे, है ना, और उसके बाद में अपन ठंडा करते हैं तो वो प्रोसेस टेम्परिंग कहलाता है। तो इसमें सडनली कूलिंग लिखा हुआ है, तो ये स्टील के लिए आपका आंसर कौन सा होगा, सेकंड। नेक्स्ट देखो स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर 93। 93 जो क्वेश्चन आपको दे रखा है इसमें आपको पूछा है लैटिस एनर्जी का ऑर्डर। तो स्टूडेंट लैटिस एनर्जी के बारे में आप जानते हैं कि ये चार्ज के मल्टीप्लिकेशन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल और इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस के इनवर्सली प्रोपोर्शनल। तो अपन जानते हैं स्टूडेंट ए एल एफ थ्री और आपको इसमें इनकरेक्ट पूछा है एम जी एफ टू। तो सबसे पहले चार्ज को प्रेफरेंस देते हैं अपन, इसमें प्लस थ्री माइनस वन है और इसमें प्लस टू माइनस वन है, तो आंसर इसमें तो ये इसकी ज्यादा होगी। L I three N, L I three N और एल आई टू ओ, तो आप जानते हो स्टूडेंट प्लस वन माइनस थ्री और यहाँ पर प्लस वन माइनस टू, यहाँ पर चार्ज का मल्टीप्लिकेशन यहाँ पर ज्यादा होगा, तो ये भी करेक्ट दे रखा है। अगर अपन बात करें स्टूडेंट फोर्थ पहले देख लेते हैं, ठीक है, टी आई सी लिखा हुआ है तो अपन जानते हैं स्टूडेंट इसमें plus four minus four charge का मल्टीप्लिकेशन ज्यादा आएगा as compare to S C N. लेकिन एन एस सी एल वाला ऑप्शन देखो स्टूडेंट, यहाँ पर plus one minus one charge वाला मैटर करेगा नहीं, तो यहाँ पर इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस की बात करें तो एन एस सी एल के लिए इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस जो है R plus plus R minus ज्यादा होगा, इसलिए इसकी लैटिस एनर्जी कम होगी, तो ये स्टूडेंट थर्ड अपने को इनकरेक्ट दे रखा है, ठीक है ना। नेक्स्ट की अपन बात करते हैं स्टूडेंट्स, नेक्स्ट है 94।
94 में आपको क्या बोला विद है ना, which of the following set of species have planar structure. तो student I two C L six जो है वो रेक्टेंगुलर स्ट्रक्चर रखता है, ठीक है ना। अगर अपन बात करें इसके अंदर, ये स्ट्रक्चर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यहां पर आप कह सकते हो कि आई टू सी एल सिक्स की अगर अपन बात करें तो इसके अंदर ये सभी क्लोरीन जो है वो एक पर्टिकुलर प्लेन के अंदर होते हैं, ठीक है ना। तो आप ध्यान रखें इसके अंदर आई टू सी एल सिक्स जो है वो प्लानर शेप होती है। एक्स सी एफ टू की बात करें स्टूडेंट, तो एक्स सी एफ टू के अंदर आप जानते हो कि S P three D hybridization होगा और ये तीन जो लोन पेयर हैं वो इक्वेटोरियल के ऊपर होंगे, तो यहाँ पर लीनियर ज्योमेट्री होगी, प्लानर ज्योमेट्री होगी। बी आर एफ फोर की माइनस की अपन बात करें स्टूडेंट, तो यहाँ पर चार फ्लोरीन होंगे और आप जानते हो कि इसके पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन सात और एक इलेक्ट्रॉन इसने एक्स्ट्रा ले रखा है, है ना। तो यहाँ पर इसके पास दो लोन पेयर होंगे, तो इसके पास हाइब्रिडाइजेशन कौन सा हो जाएगा स्टूडेंट, देखो चार, है ना, और आप ये कह सकते हो कि इसके पास हाइब्रिडाइजेशन कौन सा हो जाएगा, ये प्लानर ज्योमेट्री आएगी, S P three D two hybridization होगा, तो इसके अंदर ये भी प्लानर हो गया। X C F five minus की बात करें स्टूडेंट, तो यहाँ पर देखो एक बार अपन देखते हैं, पांच तो अपने पास क्या हो गए फ्लोरीन, ठीक है ना, पांच तो फ्लोरीन हो गए और एक माइनस है, इसका मतलब यहाँ पर देखो एक माइनस वाला इलेक्ट्रॉन भी है इसके पास, तो पांच तो बॉन्ड पेयर है और दो लोन पेयर है, मतलब पेंटागोनल स्ट्रक्चर होगी इसकी प्लानर, ठीक है ना, क्योंकि हाइब्रिडाइजेशन इसमें कौन सा होगा स्टूडेंट, यहाँ पर S P three D three होगा और दो लोन पेयर कहाँ पर आएंगे, एक्सियल पर। तो स्टूडेंट लोन पेयर को अपन एक्सियल पोजीशन पर रखते हैं, तो यहाँ पर इस केस में क्या आएगी, है ना, प्लानर ज्योमेट्री। तो आंसर कौन सा होगा इसमें, फोर। नेक्स्ट देखो स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर 95, 95 वाला जो क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, निम्न में से परिवर्तन में बंध क्रम बढ़ता है। तो देखो स्टूडेंट अगर अपन C2 plus की बात करें तो C2 plus के पास कितने इलेक्ट्रॉन है स्टूडेंट, 11 इलेक्ट्रॉन है। और C2 की अगर अपन बात करें तो देखो 11 इलेक्ट्रॉन है, इसका मतलब ये पैरामैग्नेटिक होगा, ठीक है। और 11 इलेक्ट्रॉन का मतलब हो गया कि 8 इलेक्ट्रॉन के बाद में आप देखो 9 और 10 और 11, मतलब पाई है ना, पाई जो टू पी एक्स और टू पी वाई में इलेक्ट्रॉन है वो कितने हैं यहाँ पर 3, ठीक है ना, तीन माइनस जीरो बाई दो, ये इसका बॉन्ड ऑर्डर आएगा। और यहाँ पर कितना आएगा स्टूडेंट, फोर माइनस जीरो बाई two. तो यहाँ पर बॉन्ड ऑर्डर जो है वो यहाँ पर 1.5 से बढ़ रहा है और मैग्नेटिक मोमेंट जो है वो मैग्नेटिक बिहेवियर जो है वो एक प्रकार से पैरामैग्नेटिक से क्या होगा, डायमैग्नेटिक। तो आंसर तो आपका इसमें आ गया है कौन सा, फर्स्ट वाला। लेकिन अपन बाकी ऑप्शन भी देखते हैं स्टूडेंट। एनओ प्लस की अगर अपन बात करें तो एनओ प्लस के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन है, 14 इलेक्ट्रॉन है। और एनओ की बात करें तो इसके पास 15 इलेक्ट्रॉन है। तो स्टूडेंट इसमें जो 15 इलेक्ट्रॉन है वो एबीएमओ में जाएगा, तो बॉन्ड ऑर्डर यहाँ पर घटेगा, इसमें बॉन्ड ऑर्डर घटेगा, तो ये आंसर आपका नहीं होगा।
क्योंकि बॉन्ड ऑर्डर बढ़ना चाहिए। O2 से O2 plus की बात कर रहे हो तो स्टूडेंट O2 के अंदर इलेक्ट्रॉन अगर निकलता है तो पाई पाई स्टार एबीएमओ से तो बॉन्ड ऑर्डर जो है वो एक प्रकार से बढ़ेगा, बॉन्ड ऑर्डर तो बढ़ेगा, लेकिन मैग्नेटिक बिहेवियर की अपन बात कर लेते हैं, ये O2 पैरामैग्नेटिक होता है और ये भी पैरामैग्नेटिक होता है, तो इस केस में मैग्नेटिक बिहेवियर चेंज नहीं होगा। N2 में 14 इलेक्ट्रॉन है और इसमें 13 इलेक्ट्रॉन है, तो एक इलेक्ट्रॉन BMO से निकलेगा तो यहाँ पर बॉन्ड ऑर्डर डिक्रीज होगा, तो ये आंसर भी आपका नहीं होगा। आंसर कौन सा होगा? फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर 96 है ना, ये क्वेश्चन आपने फिजिकल में आपने सोल्व कर लिया होगा। तो स्टूडेंट्स आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं, आपका दो दिन बाद में टेस्ट है, आपको बहुत शुभकामनाएं, आप बहुत अच्छी से अच्छी रैंक आप प्राप्त करें। और मैं आपको एक लास्ट बात यही कहूँगा स्टूडेंट, खुद पे आपको भरोसा आपको रखना है और आपको यही बात याद करनी है बार बार कि मैंने जो है वो इस साल बहुत मेहनत की है और उस मेहनत के दम पर इस बार पेपर को फोड़ के आऊंगा। ठीक है, thank you, best of luck, do your best, thank you.